नहीं है।
हे गाइस हेलो हाय सत श्री अकाल नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में वेलकम है। और आज है संडे। संडे का भी देखिए मैं आपको टाइम दिखाती हूँ, कुछ पौने एक का टाइम हो रहा है। बच्चे को मैंने नहला धुला के रेडी कर दिया है। संडे था तो उनका अभी शैम्पू किया है। ऑनलाइन क्लास वगैरह कुछ नहीं है। संडे हॉलीडे, इसलिए सब काम मैं थोड़ा स्लो स्लो धीरे धीरे कर रही हूँ। हस्बैंड का ऑफ़िस था, वो सुबह छः बजे ऑफ़िस जा चुके हैं। अभी मुझे बनाना है लंच और आज घर में कुछ भी वेजिटेबल नहीं है। मैं वही सोच रही हूँ मैं क्या बनाऊँ बच्चे के लिए। देखती हूँ क्या बनाऊँगी, जो बनाऊँगी घर में से ही बनाऊँगी। सब्ज़ी वगैरह कुछ नहीं है। टमेटो, ऑनियन वो सब है बट और सब्ज़ी नहीं है। देखती हूँ जो बनाऊँगी ज़रूर से मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आइए ब्लॉग की शुरुआत करते हैं। मेरे बच्चे यहाँ पे आज संडे, उनका नहाना धोना सब हो चुका है। वो ड्राइंग कर रहे हैं, कलर कर रहे हैं एक्चुअली वो लोग। सैटरडे संडे कलर ड्राइंग कर लेते हैं क्योंकि ट्यूशन का भी ऑफ़ रहता है, ऑनलाइन क्लास भी नहीं होता, थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम मिलता है उन लोगों को, इसलिए थोड़ा एक्स्ट्रा एक्टिविटी वो लोग कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे, मैं भी शैम्पू करके आ चुकी हूँ। मैं जो सूखे हुए कपड़े थे मैं उनको निकाल के फोल्ड करके रख दूँगी। उसके बाद खाना बनाना है मुझे, ये सब मैं अपना सब काम कर लूँगी। आज है संडे तो मैंने थोड़ा थोड़ा स्लो ही काम किया था अपना, क्योंकि और दिन रहता है तो हम लोगों को जल्दी रहता है कि भाई बच्चे इनका क्लास है, जल्दी काम करना पड़ता है। लेकिन संडे को ऐसा कुछ भी नहीं होता, हम आराम से कुछ भी कर सकते हैं। ये देखिए दोनों भाई इसमें लगे हुए थे, कलर वगैरह ये सब किया है लक्ष्य ने, प्रतीक ने, दोनों भाइयों ने। और मैं किचन में जाऊंगी अभी, मैं थोड़ा बहुत अपना लंच बनाऊंगी। देखिए मैंने अब कुछ सामान लिया हुआ वही सब कटिंग कर लूँगी मैं। वैसे सुबह का नाश्ता मेरा हो चुका, देखिए किचन साफ़ दिख रहा है मेरा। और मैं यहाँ पे भी लंच की तैयारी कर रही हूँ। सुबह का चाय नाश्ता हो गया था, घर के टोटली काम कर लिए थे, पूजा वगैरह सब मेरा हो चुका था। संडे था, हस्बैंड आएंगे शाम को ही, इसलिए अभी हम लोग हल्का फुल्का कुछ नाश्ता बना, वो लंच बना लूँगी मैं। और उसके बाद बच्चे का थोड़ा पढ़ाई वगैरह देख लूँगी, उनका होमवर्क नहीं हुआ है नहीं हुआ। लक्ष्य आया है, ये पूछ रहा है मम्मी क्या बना रहे हो आप, वो ही सब पूछने के लिए आया, देखने के लिए आया। टमाटो खाना हमारे लक्ष्य को बहुत ही पसंद है, टमाटो खाता है वो।
मैंने ये सब कटिंग कर लिया है। मैंने यहाँ पे कुछ सब्ज़ियाँ ले लिया है, onion, garlic, tomato, ginger, green chilli, हरा धनिया। इन सब का, इन सबसे बना रही हूँ आज मैं पास्ता, जो कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी। कुछ घर में सब्ज़ियाँ नहीं हो और कुछ खाना बनाना हो तो हम क्या कर सकते हैं। इन सबसे आज मैं पास्ता बनाऊँगी अपने बच्चों के लिए और अपने लिए। मैं ऑनियन को रफली चॉप कर लूँगी, फाइन चॉप नहीं करना है, मोटा मोटा कटिंग कर लेंगे हम ये। हमें थोड़ा ये मसाला फ्राई करके मिक्सर में प्यूरी जैसा बना लेना है, जैसे कि मैंने बताया मैं यहाँ पे पास्ता बना रही हूँ। मैं मार्केट भी नहीं गई थी आज, क्योंकि थोड़ा ऐसे ही आलस आ रहा था, क्या मार्केट जाना, जो घर में है वो ही सब बना लेती हूँ। शाम को हस्बैंड आएँगे तो सब्ज़ी लेके आएँगे, शाम को फिर से मैं सब्ज़ी रोटियाँ बना लूँगी। मैंने टमाटो, ग्रीन चिल्ली ये सब मैंने फाइन चॉप करके रख लिया है। और मैंने यहाँ पे टोप लिया है, गैस ऑन करके रखा है। टोप में पानी लिया हुआ, थोड़ा सा मैं उसमें ऑयल ऐड कर दूँगी, थोड़ा सा मैं उसमें सॉल्ट ऐड करूँगी। पहले हम ये अच्छे से गर्म कर लेंगे पानी को, उसके बाद हम मैक्रोनी पास्ता इसमें ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे देखिए पास्ता लेके रखा है, मैक्रोनी पास्ता। पानी गर्म हो गया, अभी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। पानी अच्छे से गर्म हो जाए तभी आप इसमें ऐड करें और इसे अच्छे से हम चला लेंगे। मिनटों में बनने वाला है ये पास्ता। इसमें कोई सब्जियाँ नहीं ऐड की हैं हमने, ओनली ऑनियन टमाटो से हमने ये पास्ता बनाया है। और बिलीव मी बहुत ही टेस्टी बना था ये। पास्ता को रख दूँगी साइड में मैं, और मैं एक पैन रख लूँगी यहाँ पे। पास्ता भी स्लो गैस पे पकता रहेगा। पैन रख के मैं अपना यहाँ पे मसाला रेडी कर लूँगी पास्ता का। मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, मस्टर्ड सीड ऑयल अच्छे से गर्म कर लिया है और उसमें मैं सारा ऑनियन, ग्रीन चिल्ली, अदरक, लहसुन मैं ये सब इसमें ऐड कर दूँगी। इस तरीके से बनाना आप पास्ता, बिलीव मी बहुत ही टेस्टी बनेगा और फटाफट से बन के रेडी भी हो जाएगा। इसको हम हल्का सा यहाँ पका लेंगे, भून लेंगे ऑयल में। पास्ता भी बॉयल हो रहा है, जल्दी काम हो जाता है, इसलिए मैंने एक उस तरफ रख दिया, एक इस तरफ रख दिया। अभी मैं टमाटो ऐड कर लूँगी इसमें और मैं हल्का सा सॉल्ट ऐड करूँगी, जल्दी पक जाएगा टमाटो उससे।
स्वाद के अनुसार ही करें सॉल्ट ऐड, क्योंकि पास्ता के अंदर भी हमने सॉल्ट ऐड किया है। और अभी हल्का सा थोड़ा सा मैं इसमें हल्दी पाउडर और रेड चिल्ली पाउडर थोड़ा ही हमें ऐड करना है, क्योंकि हमें बाद में पास्ता मसाला डालना है, इसलिए ज़्यादा मसाले मैं इसके अंदर नहीं ऐड करूँगी। एक बार चलाते रहें बीच में इसको, पास्ता को बनना बीच में लग जाएगा। ये मसाला मेरा रेडी हो चुका है। मैं अभी गैस ऑफ कर दूँगी और इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी। हमको बनाना है प्यूरी, इसका मिक्सर में पीस लेना है, इसलिए ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पे पास्ता भी ऑलमोस्ट मेरा हो चुका है, देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। स्पून से इजीली कट रहा है, ये पक गया है। इसको पानी से मैं अलग निकाल लूँगी। पानी अलग कर लिया है मैंने और मैं इसको अभी यहाँ पे साइड में रख दूँगी और चलेंगे मसाला बनाने की तरफ। मैंने यहाँ पे मिक्सर में ये डाल लूँगी मैं मसाला। ठंडा हो चुका है ये बिल्कुल ही। और इसको प्यूरी बना लेना है हमको। देखिए इस तरीके का चाहिए। देखिए कितना अच्छा कलर आया है ना, क्योंकि हमने इसमें हल्दी ऐड किया था थोड़ा। इस पैन में मैंने मसाला बनाया था, इसको टिश्यू से लेके हम टिश्यू लेके एक अच्छे से इसको पोंछ लेंगे, क्लीन कर लेंगे और इसी में थोड़ा ऑयल ऐड करके मैं इसी में पास्ता बनाऊंगी। नॉन स्टिक है ये, इजीली साफ़ हो जाता है। एक टिश्यू की हेल्प से ही देखिए क्लीन हो गया है। इस थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स ऑयल ऐड कीजिए और अपना जो मसाला बना के रखा है वो ऐड कीजिए इसमें ग्रेवी। और ये धो के थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए, एक दो स्पून बस। और इसे अभी स्लो गैस पे हमें पका लेना है तीन चार मिनट के लिए। ये पास्ता मेरे बच्चों को भी बहुत ही पसंद आया था। मैं यहाँ पे ढक के पका लूँगी इसको, क्योंकि छींटें उड़ती हैं इसमें से तो सारा गैस गंदा हो जाता है, इसलिए मैं इसे ढक के पकाऊंगी। धीरे धीरे से इसको चला लें साइडों में से, वरना ये लग जाएगा। स्लो गैस पे ही हमें पकाना है।
और अभी इसमें करेंगे हम पास्ता ऐड। ये बन के मसाला रेडी है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। पास्ता ऐड करेंगे। यहाँ पे गैस आप स्लो ही रखें। मैं इसमें ऐड करूँगी पास्ता मसाला एक पैकेट। और कीजिएगा इसमें टमेटो केचप ऊपर से ऐड। अभी कीजिए red chilli sauce add. Red chilli sauce लिया है मैंने। और अभी कीजिए इस पर हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपका पास्ता बन के रेडी। लुक एट दिस, कितना अच्छा लग रहा है ना। इसे अच्छे से करेंगे मिक्स। मिक्स करना है, स्लो गैस ही रखना है यहाँ पे। और एक दो सेकंड के लिए हमें ढक के थोड़ा और कुक करना है। मसाले पास्ता में अच्छे से मिक्स हो जाएं, फ्लेवर आ जाए पास्ता में बन मसाले का। और ये बन के अभी रेडी है। आइए इसे सर्व करते हैं। मैं इसे कर लूँगी सर्व। आई होप ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी, ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching और पास्ता एंजॉय कीजिए।
आपका पास्ता बनके रेडी है। क्यों? है ना अच्छा आइडिया? आज घर में कुछ वेजिटेबल नहीं था, फिर भी मैंने इतना अच्छा अपने लिए और अपने बच्चों के लिए पास्ता बना दिया। आप भी इसको एंजॉय कीजिए और हम भी इसको एंजॉय कीजिए करते हैं।